हमारे साथ मौझूद है कानपूर से बीजेपी सांसद सत्य देव पचौरी पचौरी जी साब तोर पे ये कहा जा रहा है वैक्सिनेशन की प्रक्रिया तमाम देश में चल रही है लेकिन एक स्वास्त मंतराले से एक डिटा रिलेज हुआ है उसमें ये कहा गया कि उत्तर प्रदेश इगारवे पायदान पर है 21.5 फिजदी वैक्सिनेशन अब तक उत्तर प्रदेश में हुआ है आपको लगता है जिस तरह से योगी जी बार बार अपनी पीट थप थपा रहे हैं वैक्सिनेशन को लेकर मैं जानता हूं कि पॉपूलेशन के हिसाब से उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा प्रांस है 25 करोड की आवादी है और 25 करोड में उन्होंने 5 करोड का वैक्सिनेशन कर लिया है और रोज रिकार्ड इस इस्थापित कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के लोग लेकिन जितनी हमें सप्लाई हो रही है उत्ते की तो हम लगा पाएंगे अभी उत्त पादन में कहीं न कहीं जो वो मोमेंटम नहीं आपाया है जो आना चाहिए जो आपशकता है जो रिक्वारिमेंट है वह में लगता है कि अब अगस्त से पूरा होगा तो उत्तर प्रदेश काईमी पिछड़ा होगा पिहार से भी नीचे हैं आप अब आकड़ों की बाजीगरी मुझे पता नहीं है लेकिन उत्तर प्रदेश में मैक्सिमम हो रहा है एक दिन में 16 लाग लोगों को विट्टी की लगाई है तो बहुत बहुत है पच्वारी जी कावर्ण यात्रा की बात करें उत्तरा खंड ने एनाउंस कर दिया है कि कावर जात्रा को निकालने के लिए आपको लगता है कि अगर बैवस्था बनाई जाया लेकिन फिर भी बैवस्थाएं धरी की धरी रह जाती है दोनों जगे की इस्तितियां भिंदे हैं उत्तराकर ने रोग लगाई इसलिए कि कामड का पानी जो है कामड यह उन्हीं के यहां से वो एक पॉइंट है एक तो एक साथ इस्ति भीड़ना हो इनके यहां जो कामड यह जो के बलुत तरप्रदेश के जाएंगे वो लोग अपने कंडे पर कामड लेके जाते हैं तो एक आदमी लेके चलता है दूसरे आदमी में कम से कम 10 पिसका डिल्टेंट रहता है तो इन्ह उन्होंने करोना के नियुमों की पालन की के अनुमत दिये इसलिए मैं समझता हूं उसमें कोई बुराई नहीं दोनों अपने अपनी सरकारें जगह साही है पचारी जी उत्तरप्रदेश में 2022 में विधान सबाद चुनाओं है बीजेपी भी चुनावी मोड में आ चुकी है आपको लगता है कि जो छोटे दल है उनकी भूमी का निनायक हो सकती है देखिए हमारा जिन छोटे दलों से पहले ही से समन्वा है सामझस है और केंद सरकार में भी हैं और उनसे पहले ही सम्मन्द है बारती जनता पार्टी अपने भूते पे पहले भी सरकार बनाई थी 2017 में 2024 में भी हम सबसे ज़्यादा लोग सभा में सीटे जीते थे और 2022 में भी जीते हैंगे फ़र 2024 लेकिन ओम प्रकास राजबर क्यों नाराज हो जाते हैं बार बार वीजेपी से वो उनकी प्रकृति है उसको किसी को प्रकृति को बदला नहीं जा सकता है एक अंतिम सवाल अभी आप थोड़ी देर में रेलवे बोर्ट के चेर्मेन से मिलने जा रहे हैं कानपूर के जो जो रेलवे लाइन्स है उसके बारे में आपने लोकसभा में भी कई बार आवाज उठाई है इसको लेकर देखें ये महत्पूर्ण मुद्दा है अन्मरकर्ण से मनना तक की रेलवे लाइन को हटाने का कई सांसत बार बार कह चुकी है लेकिन मैंने लोकसभा चुनाओं में दोजार सथाईज में जन्ता को वाइदा किया था कि मैं जीत के जाऊंगा तो ये रेलवे लाइन हटाने के लिए प्रयत्न करूंगा और वो उसी कड़ी में मैंने जो आस्वासन दिया है मैंने सुनिकाल में मुद्दा उठाया है मैंने प्यूस गुएल जी को भी पत्र लिखा है रेलवे बोर्ड के चेयर्मेन को भी लिखा और पीएस गुएल जी ने उस पर एक सर्वे टीम भी बनाई थी सर्वे टीम की रिपोर्ट तीन वार आ चुकी है इनको और मैं समझता हूँ कि उत पर बोर्ड को निर्णा करना है इसलिए मैं बोर्ड के चेयर्मेन को सारी जो परसितियां हैं वहां की और सर्वे रिपोर्ड के बारे मैं बताना चाहता हूँ कि किस तरह की दिक्कत है वहां ऐसा है कि रिल्वे लाइन सहर के बीचों बीच से निकलती है सहर दो भागों में बढ़ जाता है 16 किलोमीटर का ऐसा एरिया है जहां 18 फाटक है जहां एक भी फ्राई ओबर नहीं है उसके कारण ते जब 55 गाड़ियां निकलती है दिन में तो वो फाटक बंद होता है और रोड अच्छन में आबादी है अगर कचेहरी जाना उत्तर में मेडिकल काने जाना उत्तर में पुलिस अधिकारियों से मिलना है तो पतर में तो सारे ओफिस का रहे जो भी है सब उत्तर में रेल्वे लाइन को क्रोस करना पड़ता है रेल्वे लाइन बंद होती है तो कभी-कभी एम्बूलेट में जा रहा मरूज जाम में फस जाता है और वो हॉस्पिटल नहीं पहुंच पाता यह अभी एक उधारन आपको दे दूँ जब महामाई में राश्टपती आये थे और वहां रास्ता रोका गया था तो एक व्यक्तिकी मिस्रा की रास्ते में मौत हो गई थी अब तामने है इसलिए यह जनहित में है के रेल्वे लाइन अठाई जाए आपसे बात करने के लिए शुक्रिया कैमर्मन रोहित के साथ पुशकल भारत समचार दिल्ली